Hello everyone, welcome back to Saksham family. और ये है भैया आज का टॉपिक आपके लिए आर्द्र भूमियाँ, यानी जितने भी वेटलैंड एरियाज़ हैं वो सारे के सारे हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऑलरेडी काफ़ी एग्जाम में ये पूछा गया है। 16, 17, 18 तीन शिफ्ट में ऑलरेडी तीन, इट मीन्स थ्री डेज और कंटिन्यूसली इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं। आगे भी इससे क्वेश्चन पूछे जाने के पूरे पूरे चांसेस हैं। एक ये टॉपिक है जहाँ पे आपके बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, तो जितने भी मैं सारी चीज़ें यहाँ पे बताने वाला हूँ उन सारी चीज़ों का आप फोकस कीजिएगा और जो चीज़ें नोट डाउन करने वाली हैं आप उन्हें नोट डाउन कीजिएगा। वैसे तो सारी चीज़ें नोट डाउन कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप लोग क्या कीजिए, जो ये आपको दिख रहा है ना, इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिए मेरे पास ना टैबलेट है समय, ना मेरे पास लैपटॉप है, इसीलिए मुझे ये सारा जो है आपके लिए एक पेज पे करना पड़ रहा है, सो दैट कि एटलीस्ट जो भी चीज़ें एग्जाम में पूछी जा रही हैं आप लोगों तक वो सारी चीज़ें डिलीवर हो पाएँ और आप कम समय पर ही वो सारी चीज़ें कर पाओ और आपको इधर उधर ना भटकना पड़े। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बाकी मैं इसको आपको समझाने वाला हूँ कि इसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें हैं और कौन-कौन सी चीज़ें जो है आपको ध्यान रखनी है। तो देखिए सबसे पहले आर्द्र भूमि सभी लोग जानते होंगे, जो लोग नहीं जानते हैं आर्द्र भूमि का मतलब होता है ऐसी जगह जो जैसे दलदली भूमि जिन्हें कहा जाता है, इनको हमें प्रोटेक्ट करना होता है। क्यों प्रोटेक्ट करना होता है? क्योंकि यहाँ पे ये बायोडाइवर्सिटी रिच एरियाज हम इन्हें बोला जाता है, जिनमें जैव विविधता बोला जाता है। मतलब जहाँ पे जो जीव होते हैं उनमें उनकी जो स्पीसीज़ होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, अलग-अलग टाइप की जो स्पीसीज़ की जीव जंतु होती हैं ऐसे एरियाज़ में पाए जाते हैं, इसलिए इनको प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी होता है। साथ ही साथ में इसके और भी यूजेस होते हैं। तो इतनी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। सेकेंडरी चीज़ हम यहाँ पे बात करेंगे कि सबसे पहले जो वेट लैंड जो मनाया गया था, यानी जो कहाँ से मतलब इसकी शुरुआत हुई थी, ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड किया जा चुका है। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है, जहाँ पे हमने सारे प्रोजेक्ट्स के बारे में बात की थी या हमने जो सम्मेलन थे, जितनी समिट हुई थी उनके बारे में बात की थी, तो रामसर समिट के बारे में हमने बात की थी। तो रामसर समिट हुई थी आपकी ईरान में। ईरान में कैस्पियन सी है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कैस्पियन सी के पास में रामसर एक जगह है, वहाँ पे ये समिट हुई थी, इसलिए उसको रामसर सम्मेलन बोला जाता है। दूसरी चीज़ आपको जो ध्यान रखनी है, 1971 में हुआ था। यहाँ पे मैंने ये चीज़ नहीं लिखी हुई है, आप मेरी बातें बस सुनते रहिएगा, कानों में डालते रहिएगा। जिनको बहुत जल्दी ईजिली चीज़ें याद हो जाती हैं तो आप लोग इसे याद भी कर सकते हैं। 1971 ईरान में समिट हुई थी। 1975 में ये जो चीज़ें थी ये इफ़ेक्टिव हुई थी, यानी मतलब इसका संरक्षण करना होना स्टार्ट हो गया था। केवल समिट होना अलग चीज़ होती है, उसके बाद उसको लागू करना टाइप समझ सकते हैं अलग चीज़ होती है। और इंडिया के अंदर ये 1982 में आया था। ये तीन क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कल भी एक वीडियो आएगा, उसके उसमें भी मैं ये सारी चीज़ें बताऊंगा आपको, जहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। लेकिन फिलहाल आप इस चीज़ को समझ सकते हैं। अब ठीक है, 1982 में आपकी इंडिया में आ गया, लेकिन यहाँ से अब क्वेश्चन क्या पूछा जाता है। ये क्वेश्चन जो मैंने तीन बताए ये भी आपके क्वेश्चंस हैं। अब यहाँ पे बात ये आती है कि हमने यहाँ से नोट देखिए, यहाँ पे नोट दिख रहा है आपको टू फरवरी नाइनटीन।
मनाना स्टार्ट किया था। विश्व आर्द्र भूमि दिवस, वर्ल्ड्स वेटलैंड डे हमने स्टार्ट किया था 1997 से सेलिब्रेट करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है। 2020 में 2020 में जो इसकी थीम थी वो थी वेटलैंड एंड बायोडाइवर्सिटी, याद रखना है आपको ये चीज़। और 2021 में इसकी जो थीम थी वो थी वेटलैंड एंड वाटर। अच्छा एक चीज़ और है, एक कल पेपर में आया था स्टैपी करके क्वेश्चन था, स्टैपी जो मैंने आपको ऑलरेडी ये सारी चीज़ें बता दी थी, जहाँ पे आपके पास सबसे पहले पंपास के बारे में पूछा गया था जो अर्जेंटीना में है। उसी दिन मैंने वो सारी चीज़ें आपको कुछ जो ग्रास लैंड थी वो सारी चीज़ें मैंने वहाँ पे कवर अप की थी। तो जिन लोगों ने वो पहला वाला वीडियो नहीं देखा उसे देख लें, मैंने केवल चीज़ें बोली थी, मैंने कहा था इनको नोट डाउन जरूर कर लें, जिन्होंने नोट डाउन किया होगा तो उनका वो सही वो होगा। छः से सात चीज़ें मैंने वहाँ पे और बताई हैं, वो भी आपके क्वेश्चन पूछा जाएगा। पहला पेपर उठा के देख लेना, या पहला आ, पहला या एटीन शिफ्ट वाला, एटीन शिफ्ट का फर्स्ट वाला इसी चैनल पे आपके पास पेपर होगा, उसका पहला क्वेश्चन देखिएगा, वहाँ पे मैंने वो छः सात चीज़ें बताई हुई हैं, तो उसे नोट डाउन जरूर कर लें। वेटलैंड को क्या कहा जाता है? देखो ये भी आपके पास क्वेश्चन है। वेटलैंड को बोला जाता है किडनीज ऑफ द लैंडस्केप. जैसे किडनीज का काम क्या होता है, वही फिल्ट्रेशन का काम होता है। इसी टाइप से जो ये वेटलैंड एरियाज होते हैं ये भी एज अ किडनी के जैसे यूज़ किया जाता है इन्हें, या फिल्ट्रेशन का काम हम कह सकते हैं इसे। बायोलॉजिकल सुपर मार्केट भी हम इन्हें कहते हैं, ठीक है, इसे याद रखना आपको। और देखिए संपूर्ण दक्षिण एशिया में सर्वाधिक रामसर साइट है भारत में। देखिए रामसर साइट में यानी जो रामसर कन्वेंशन हुआ था इसमें लगभग आपके 171 कंट्रीज़ हैं, 171 देश हैं, उनमें से जो इंडिया है, इंडिया में अकेली आपकी 42 साइट है। जैसे आसन बैराज है, आपने सुना होगा, आसन को रामसर साइट में डाल दिया होगा, बहुत लोगों ने सुना होगा, सभी लोग प्रिपरेशन करने वाले हैं तो इतने लोग सभी को, इतनी चीज़ जो है सभी को पता होना चाहिए। तो यहाँ पे इंडिया के अंदर 42 आपकी वेटलैंड साइट है। इस टाइप से आपके पास क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सबसे ज़्यादा वेटलैंड साइट कहाँ पे है या फिर इंडिया के अंदर जो रामसर साइट है वो कितनी है, तो ये 42 है। और आपको ये चीज़ भी ध्यान रखनी कि जो वर्ल्ड्स का लार्जेस्ट नेटवर्क है ना प्रोटेक्टिंग एरिया के लिए, वो ये रामसर वाला ही है। यानी देखो प्रोटेक्शन तो हर कोई कर रहा है, लेकिन रामसर के अंदर देखो 171 कंट्रीज़ हैं, उनमें से केवल अकेली इंडिया के अंदर 42 साइट्स हैं, ऐसे 170 देश और हैं, 170 कंट्रीज़ और हैं, तो ऐसी साइटें वहाँ पे भी होंगी। तो ये सबसे लार्जेस्ट नेटवर्क है जो प्रोटेक्शन का काम करता है। ये इतनी चीज़ है जो आपको समझनी है, इतनी चीज़ आपको समझ में आ गई होंगी। तो अब बढ़ते हैं कुछ उन चीज़ों के बारे में जिससे क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये आपके सामने इंडिया का मैप आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है। देखिए यहाँ पे एक एक करके चलेंगे, हम चलेंगे सबसे पहले लद्दाख वाले रीजन से, या चलिए जम्मू एंड कश्मीर वाले रीजन से चलते हैं। देखिए यहाँ पे आपको जे एंड के, ये जम्मू एंड कश्मीर वाला रीजन दिख रहा है यहाँ पे सभी को। तो जे एंड के, इसीलिए मैंने ये मैप में ये सारी चीज़ें बताई हैं सो that कि आपको बहुत आसान हो जाए चीज़ों को समझना। देखो जम्मू एंड कश्मीर में यहाँ पे तीन आपकी वेटलैंड हैं, मतलब तीन आर्द्र भूमियाँ हैं रामसर में जो शामिल की गई हैं, ठीक है। एक तो आपके होकेरा हो गया, एक आपका सुरिनसर मानसर हो गया और एक हो गया वुलर। वुलर झील है, आप याद रख सकते हैं इसे। सुरिनसर मानसर याद करवा दूंगा इन्हें, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वुलर, सुरिनसर, मानसर, ये आपके जम्मू एंड कश्मीर में है। लद्दाख में देखिए, लद्दाख में दो हैं। लद्दाख में दो कौन सी हैं? देखिए यहाँ पे सोकर और सोमुरारी। सोकर वाला या शूकर आप इसे कह सकते हैं। मैंने इंग्लिश की बुक से ये सारी चीज़ें लिखी, तो हो सकता है कि कुछ यहाँ पे जो प्रोनाउंसिएशन का तरीका या मैंने जो चीज़ें लिखी हैं, हो सकता है उसमें सी सूकर इस टाइप से कुछ चीज़ें हो जाए, तो उसको माइंड मत कीजिएगा ज़्यादा। तो यहाँ पे जो सोकर है ये आपके क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि भाई जो सोकर है वो कौन सी वेटलैंड है, ये पूछा जा चुका है। तो ये है बयालीसवीं वेटलैंड, बयालीसवीं रामसर साइट है, मतलब इंडिया की 42। अब आपके पास क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है कि ये बताओ कि भाई जो 41 है वो कौन सी है और उत्तराखंड के अंदर, उत्तराखंड में आसन बैराज वाला वो कौन सा है। तो मैं उसके लिए आपको बता दूं, उत्तरा, उत्तराखंड में आपको आसन बैराज वाला ध्यान रखना वो अड़तीसवां है, यानी थर्टी एटवां वो आपका जो है वेटलैंड है। क्लियर होगी इतनी बात। तो सोकर और सुमरारी आपको यहाँ पे कुछ थोड़ी बहुत पेंसिल से नज़र आ रही होंगी चीज़ें, इसको आपको इतना ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप थोड़ा बस एज अ नॉलेज के लिए आप देख सकते हैं कि जो सोकर है, ये सोकर दो जो लेक थी उनसे मिला के बना हुआ है, एक सोकर और एक है आपका कतरास पुक सो, इट मीन्स ये कुछ लद्दाख वगैरह में इसी टाइप के कुछ नाम चलते हैं। तो ये एक सॉल्टी वाटर का है, एक आपका ये सॉफ्ट वाटर का, यानी एक लवणीय जल बोलो इसे, एक मृदु सॉफ्ट वाटर का बोलो इसे। तो ये दो अलग अलग लेक हैं, उनसे मिला करके एक कंप्लीट सोकर को बनाया गया है वेटलैंड एरिया। ठीक है, तो इसमें नहीं जाना आपको, इतना बहुत टिपिकल क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा, बस सोकर और सुमरारी आपको जो है यहाँ पे याद रखना है। अब आ जाइए हम हिमाचल प्रदेश की यहाँ पे बात करते हैं। अब आ गए आप एचपी में, एचपी में तीन है, हिमाचल प्रदेश में वेटलैंड एरिया है, एक पोंग हो गया आपका, पोंग डैम आपने पढ़ा ही होगा, कल भी इसकी इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था आपका, और यहाँ पे चंद्रताल और रेणुका। अच्छा, क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि सबसे छोटा जो आपके वेटलैंड साइट है वो सबसे छोटी कौन सी है, तो इसका आंसर होगा आपका रेणुका। क्लियर। तो यहाँ पे इस टाइप से क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है। उत्तराखंड में आसन, ये याद रखना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आसन वाला आपका थर्टी एटवां है, यानी अड़तीसवीं जो साइट है वो आपकी कौन सी है, उत्तराखंड में आसन बैराज वाली अड़तीसवीं साइट है। अब देखिए यहाँ पे उत्तर, उत्तर प्रदेश में इससे क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, सबसे ज़्यादा जो रामसर साइट है वो आपकी कहाँ पे मिलती है, तो यूपी में आपकी सबसे ज़्यादा रामसर साइट मिलती है। One two three four five six eight है इसमें, एट। नवाब, नवाबगंज पक्षी विहार और आपका पार्वती अरंग वन्य जीव विहार, समान या समन, कुछ इस टाइप से भी इनके नाम है, मतलब कहीं आपको समान मिलेगा, कहीं पे आपको समन मिलेगा, शायद मुझे भी मोर अप्रोप्रिएट समन लगता है। समसपुर हो गया, संधि या सांदी पक्षी अभ्यारण्य, इसे कुछ नाम इस टाइप से, या सरसई, ये सरसई और सुर सरोवर और ऊपरी गंगा। देखो यहाँ पे जितने भी सात सासे नाम है ना, लगभग इसी में है सारे सासे नाम। एक आपको केवल जम्मू एंड कश्मीर मिलेगा, सुरिनसर और मानसर, बाकी ये छः के छः नाम जो है ये आपके जो है यूपी में है। तो ये आप।
और सबसे ज़्यादा कहाँ पे बताएँ, यूपी में आए। इस टाइप की चीज़ें जो है आपसे पूछी जा सकती हैं। बिहार में देखिए, बिहार में उनचालीसवां है, यानी थर्टी नाइन्थवां जो है आपका बिहार में बना है। इसका जो है ये एक आपका काबर ताल है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया है वही काबर ताल वाला, तो यहाँ पे जो है ये ध्यान रखना। दो तीन क्वेश्चन तो मैंने आपको यहाँ पे बताई दिए हैं, एक तो रामसर कन्वेंशन से रिलेटेड और दो वेटलैंड पूछी जा चुकी हैं, तो इन चीज़ों को आप थोड़ा जो है ध्यान रखिएगा। अब आ जाइए यहाँ पे आसाम वाले रीजन में। आसाम वाला रीजन ये आपको दिख ही रहा होगा, दीपर बील, ये आसाम वाला रीजन है, तो यहाँ पे ये वेटलैंड हो गया। मणिपुर में देखिए लोकटक, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मणिपुर वाला इससे पूछा जा सकता है। त्रिपुरा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, आप पूछ पूछ लिया जाएगा जो रुद्र सागर है वेटलैंड है वो कहाँ पे है, तो ये है त्रिपुरा में। थोड़ा नाम थोड़ा अच्छा सा लग रहा है, रुद्र सागर। तो यहाँ पे अब अगेन आ जाइए वेस्ट बंगाल में, तो वेस्ट बंगाल में दो हैं आपके, एक आपका जो है ईस्टर्न कोलकाता हो गया, पूर्वी कोलकाता हो गया और सुंदरवन, ये याद होगा सभी को। उड़ीसा में आ जाइए, यहाँ पे भीतरकनिका एंड चिल्का, तो भीतरकनिका और चिल्का जहाँ पे आपका जो ऑलिव कछुआ जो होता है वो भी आता है। इसके लिए मैं मैंने बता रहा हूँ आपके लिए इससे रिलेटेड जो प्रोजेक्ट्स हैं वो आपके लिए कल वीडियो आएगा, तो उसमें ये सारी चीज़ें कवर अप होने वाली हैं। तो इसमें बस आपको थोड़ा यही ध्यान रखना है कि वो उड़ीसा में कौन से हो गया, भीतरकनिका और चिल्का हो गया उड़ीसा में, ये दो वेटलैंड है, ये उड़ीसा के अंदर है। फिर आंध्रा में आ जाओ, आंध्र प्रदेश में आपके पास कोलेरू हो गया। फिर तमिलनाडु में आ जाओ, तमिलनाडु में आपके पास पॉइंट कैलेमियर, ठीक है। तो ये बस आप याद रखना है। अब देखिए याद तो बस आपको खुद ही करना पड़ेगा, इसीलिए जो है मैं कभी आपके टेस्ट सीरीज के अंदर भी ऐसे क्वेश्चन नहीं डाला, क्योंकि क्वेश्चन तो कुछ भी बन सकता है, है ना। लेकिन ध्यान दीजिए, इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। देखो सेवेंटी क्वेश्चन, देखो पचपन से साठ क्वेश्चन आपकी एनसीईआरटी के अंदर से ही पूछे जा रहे हैं, सेवेंटी प्लस आपको क्वेश्चन करके आने हैं, और मैं आपको बस वही हथियार दे रहा हूँ, मैं आपको वही हथियार दे रहा हूँ। uksssc आपके पास कुछ भी दे दे, कुछ भी टाइप के आपके पास क्वेश्चंस दे दे, तो आपके पास हथियार रेडी होनी चाहिए कि मेरे पास ये हथियार है, मेरे पास इसका तोड़ है, तो मैं आपको वही तोड़ दे रहा हूँ। लेकिन आपको याद आपको करना पड़ेगा, हथियार चलाने आपको खुद सीखने पड़ेंगे। तो यहाँ पे तमिलनाडु को मैंने आपको बता दिया, पॉइंट कैलेमियर हो गया। अब देखिए केरल में आ जाइए, ये केरल में आपके पास तीन हैं, एक हो गया बेमनाथ, एक अष्टमुदी और एक षष्टकोटा। तो याद रह सकता है वैसे भी, देखो षष्ठ अष्ट, षष्ठ हो गया, अष्ट हो गया और सप्तम का बेम कर दो, और क्या है इसमें याद रखने वाली चीज़ें हैं, बस आपको अपने तरीके से आप याद रख सकते हैं। महाराष्ट्र में देखिए, देखो महाराष्ट्र का फोर्टी वहाँ है, मैंने अड़तीसवां आपको बता दिया आसन बैराज वाला, उनचालीसवां मैंने बताया देखो काबर वाला आपका बिहार वाला, फोर्टी वाला देखो अभी फोर्टी वाला कौन सा आ गया, ये लोनार आ गया, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना फोर्टी वाला। तो ये महाराष्ट्र में आपका लोनार और साथ ही साथ में जो आपका नंदौर मदमहेश्वर है, ये आपके दो वेटलैंड एरियाज़ हैं जो यहाँ पे महाराष्ट्र के अंदर हैं। गुजरात का नल सरोवर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, जो आपका वेस्टर्न वाला वेटलैंड है यानी पश्चिमी आर्द्र भूमि कौन सी है, तो उसमें आंसर क्या होगा आपका गुजरात होगा, सबसे पश्चिम में है, तो ये आपकी वेटलैंड है। तो यहाँ पे ये आपको ध्यान रखना है। देखिए अब यहाँ पे मध्य प्रदेश, भोज, भोजसर, ये एमपी में वेटलैंड है। क्लियर। अब यहाँ पे देखिए राजस्थान, इस राजस्थान के अंदर से भी आपके पास काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो राजस्थान में दो हैं, केवलादेव और सांबर, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। बाकी मैं बताता हूँ इसमें जिसको सारे याद नहीं होंगे, एटलीस्ट किन किन को आप याद करके चले जाइएगा। राजस्थान में ध्यान रखना है राजस्थान का, राजस्थान में आपके पास दो हैं आपके केवलादेव एंड सांबर। और देखिए फिर यहाँ पे आप देखेंगे आ, कौन सा वाला एरिया है जो आपका पंजाब वाला एरिया है। देखिए पंजाब में आपके पास चार हैं, एक ब्यास हो गया, एक हरीके हो गया, एक केशोपुर मियानी हो गया, एक कजली हो गया और एक हो गया आपके पास रोपड़। तो ये चार जो आपके पास ये वेटलैंड है, इसके साथ ही आपका जो है ये वीडियो भी वैसे समाप्त हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे जो वेटलैंड है मैं आपको बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको कौन से करना है। देखो उत्तराखंड का एक आपको ध्यान रखना है कि उत्तराखंड का जो है वो अड़तीसवां है। एक चार तो आपको ये याद रखने ही रखने की भैया अड़तीसवां कौन सा है, उनचालीसवां कौन सा है, चालीस और इकतालीस, एटलीस्ट आप इतना याद रख सकते हैं। अच्छा दूसरा आपको क्या रखना है, एक भोज सागर आप बिल्कुल जरूर यहाँ से याद रखिएगा। बिहार वाला तो आ चुका है, टाइगर रिजर्व आया अभी बिहार वाला, इससे भी ये वाला आ सकता है। देखो जो सिंगल है ना, सिंगल सिंगल वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे त्रिपुरा वाला रुद्र सागर ये आपसे पूछा जा सकता है, लोकटक मणिपुर वाला ये आपसे पूछा जा सकता है। दो क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट हैं। और यहाँ से ये सागर एमपी वाला तीन, और यहाँ से ये ध्यान दीजिएगा राजस्थान वाला जो है केवलादेव एंड सांबर, ये चार जो हैं ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और लोनार वाला एटलीस्ट आप कुछ और करो ना करो, एटलीस्ट ये चार पाँच तो अपने याद रख लीजिए। अगर देखिए और बाकी आपको वैसे दो चार बार अगर आप ये वीडियो देखते हैं ना तो आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पे याद हो जाएंगी। इतना कोई भी इसके अंदर मुझे लगता नहीं है कि इसमें बहुत सारी डिफ़िकल्टी आपको होने वाली है। तो ये सारी चीज़ें हैं इस वेटलैंड के अंदर। अब देखिए यहाँ पे आप लोग क्या कर सकते हैं, एक दो बार इस वीडियो को देख लीजिए, एक दो बार जिनको लोकेशन पता है तो उन्हें तो मुझे लगता नहीं है कि कोई प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि ज्योग्राफी में जिसको लोकेशन पता है उसके लिए ये चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं। अच्छा एक दो चीज़ें हैं जो आप थोड़ी आप मेरी ध्यान दे सकते हैं, जैसे नेशनल पार्क। तो नेशनल पार्क से संबंधित जैसे आज एक क्वेश्चन आया था आपका सलीम पक्षी विहार अभ्यारण्य में भी ये क्वेश्चन आया था। अब हो सकता है सलीम अली नेशनल पार्क दे दे, वो आपका जम्मू एंड कश्मीर में, ध्यान रखना। सलीम अली आपका अनुसंधान वो आपका कोयम्बटूर में, इसे ध्यान दीजिएगा। तो जिनका पेपर भाई ट्वेंटी फर्स्ट तो अच्छा ओके ट्वेंटी फर्स्ट को आपका पेपर नहीं होगा, ट्वेंटी टू को आपका पेपर होने वाला है। तो ट्वेंटी टू को इससे तीन क्वेश्चन बन सकते हैं सलीम अली वाले से, तो इसको ध्यान देना, इसको पढ़ लीजिएगा अपना। और आपके लिए वेटलैंड वाला एक वीडियो आ चुका है। इसके बाद जो वीडियो रहेगा आपके डिफरेंट प्रोजेक्ट्स होंगे, जहाँ पे आपको पास जो है क्रोकोडाइल प्रोजेक्ट कब आया, यही जो आपके पास हमने बात की आर्द्र भूमियों से रिलेटेड रामसर सम्मेलन, ओके रामसर सम्मेलन हो चुका है। बात करेंगे हम जो आपका ऑलिव कछुआ जो है उसकी हम बात करेंगे, फिर आप हिम तेंदुआ की बात करने वाले हैं, फिर हम यहाँ पे और भी चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं, जैसे आपका डॉल्फिन है गंगा में जिसका प्रोटेक्शन करना जरूरी था, तो इससे रिलेटेड कुछ हंगुल प्रोजेक्ट हो गया। तो ये कुछ जो चीज़ें होने वाली हैं, प्रोजेक्ट होने वाले हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसका जो वीडियो आएगा वो आपका कल मॉर्निंग तक आपको चला पहुँच जाएगा।
तो निश्चिंत रहेगा, बेफिक्र रहेगा। मैं कह रहा हूँ कि अगर आप इतनी चीज़ें कर सकते हो, इतनी चीज़ें अगर आप कर लोगे, मेरे अकॉर्डिंग आपको यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अच्छा, कुछ चीज़ें हैं जैसे सॉइल का हो गया, तो सॉइल तो आप लोग खुद भी कर सकते हैं, सॉइल तो आपको बुक में मिल जाएंगी। ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको पर्टिकुलर कहीं एक पर्टिकुलर प्लेस में नहीं मिलने वाली हैं, आपको खुद ढूंढनी पड़ेंगी क्योंकि चीज़ें चेंज होती रहती हैं। तो ये आपको कुछ देखना पड़ेगा, कुछ करंट से रिलेटेड कुछ चीज़ें देखनी पड़ेंगी। तो ये एक्सपीरियंस के साथ साथ चीज़ें आती हैं। तो देखिए, जैसे अब आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, कोई बात नहीं, आप जितनी एटलीस्ट जो मैंने आपको चीज़ें बता दी हैं, तीन वीडियो ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूँ, तीन वीडियो से आपसे कम से कम चार से पाँच क्वेश्चन यहाँ से पैट बन जाते हैं। इसके बाद दो वीडियोज़ और आएंगे, दो वीडियो का मतलब ये समझिए कि दो से तीन क्वेश्चन वहाँ पे और भी आ सकते हैं। तो मैंने आपको सात सात नंबर का लगभग मैंने आपको कवर अप करवा दिया है, तो बिल्कुल टेंशन फ्री रहिएगा। और हाँ, मैंने कहा आपको ग्रास लैंड वाला वो ज़रूर देख लीजिएगा, जिसने पहली वीडियो नहीं देखी, मैंने वहाँ पे वो उन चीज़ों के बारे में बात की थी, तो वो नोट डाउन कर लीजिए। देखो, इन्वायरमेंट से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। मैंने अगेन आपसे क्या कहा है, आपको सौ नंबर का पेपर नहीं करना है, लेकिन सत्तर से प्लस क्वेश्चन आपको करने हैं और वो आपको आने चाहिए। उतने में ही आपका बेड़ा पार होने वाला है, उतने में ही आपका जो है सिलेक्शन होगा। तो बेफिक्र रहिए, फालतू की चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, बस अपने टारगेट, अपना जो पेपर है आपको उसे फोकस कीजिए। मुझे उम्मीद है आप लोग ज़रूर कामयाब होंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे हम एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks to all.